तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज हम यहां पर बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने चैनल के कीवर्ड को लगा सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे आपके चैनल का नाम कुछ है और वहां पर जब कोई यूट्यूब पर सर्च करता है तो वो स्मॉल लेटर में लिखकर सर्च करता है तो आपके चैनल का नाम नहीं आता है और आपका चैनल जो होता है वो होता है कैपिटल लेटर में। तो ऐसे कंडीशन में जैसे आप यूट्यूब वीडियो पर टैग लगाते हैं, ठीक इसी तरह से आप अपने चैनल के नाम का कई सारा कीवर्ड बनाकर आप अगर लगा देते हैं तो आपका अगर जैसे स्मॉल लेटर में कोई लिखकर सर्च करेगा यूट्यूब में तब भी आपका चैनल ऊपर मिल जाएगा। तो इसके लिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और वहां पर हम सारी बातों को जानते हैं कि कैसे यहां पर कीवर्ड को लगाया जाएगा। तो दोस्तों फाइनली से हम आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और यहाँ पर हम चलेंगे अपने इस क्रोम ब्राउज़र पर। तो हम चलते हैं इस क्रोम ब्राउज़र पर। जैसे ही आप आते हैं अपने इस क्रोम ब्राउज़र पर, यहाँ पर ऊपर आपको सर्च करना होगा W W W dot YouTube dot com और उसके बाद में आगे बढ़ जाना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर आगे बढ़ते हैं आपके सामने यूट्यूब ओपन हो जाता है। ऊपर यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पर डेस्कटॉप साइट दिख रहा है, इस डेस्कटॉप साइट पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने जो आपका यूट्यूब है वो डेस्कटॉप साइड में यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर ओपन हो जाने के बाद में हम इसको करेंगे थोड़ा सा यहाँ पर जूम, और जूम करने के बाद में थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर कॉर्नर पर हमारे चैनल का यहाँ पर लोगो दिख रहा है। अगर आपके चैनल का लोगो यहाँ पर नहीं दिखे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा सिंग इन का ऑप्शन। यहाँ पर आप क्लिक कर कर अपना ईमेल पासवर्ड डालिएगा और उसके बाद में आप अपने लोगो पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपको थर्ड नंबर पर यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन मिलेगा। इस यूट्यूब स्टूडियो पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने जो यूट्यूब स्टूडियो है वो यहाँ पर ओपन होगा। तो यहाँ पर ये ओपन हो रहा है। जैसे ही ये ओपन होगा फिर उसके बाद में हम आगे की बात बताएंगे। यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा करेंगे इसको जूम, तो जूम हो जा भाई, जूम हो गया। अब यहाँ पर हम नीचे के साइड में आए, इस साइड में कॉर्नर पर ऊपर की तरफ, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है। इस सेटिंग के ऑप्शन पर आपको करना होगा क्लिक। जैसे ही आप इस सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर सेकंड नंबर चैनल का दिख जाता है। इस चैनल वाले पर आपको करना होगा क्लिक। तो यहाँ पर हमने कर दिया है क्लिक। क्लिक करने के बाद में आपको इस साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हैं कि आपको देखने को मिल रहा है कीवर्ड आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि यहाँ पर एक बार हम क्लिक कर देंगे और क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा ये जो टेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है ये आ जाता है। अब यहाँ पर चूंकि हमारे चैनल का नाम है टेक्निकल जीडी, तो यहाँ पर देखिए हम टेक्निकल जीडी कुछ इस प्रकार से लिखे हैं, फिर टेक्निकल जीडी कुछ इस प्रकार से लिखे हैं, फिर टेक्निकल जीडी कुछ इस प्रकार से लिखे हैं। तो आपको भी अपने चैनल का कुछ इसी प्रकार से बना बना कर लिखना है। तो मान लेते हैं हम लिखना है टी जी डी, अगर हम लिखें तो टी जी डी लिख दिए, इतना हो गया। और उसके बाद में यहाँ पर हमको लगा देना होगा कॉमा, कॉमा नहीं लगाएंगे और उसके बाद में यहाँ पर आगे बढ़ जाएंगे और जैसे ही आगे बढ़ेंगे यहाँ पर आपका जो टेक्स्ट यहाँ पर कीवर्ड है वो यहाँ पर लग जाएगा। और जैसे ही यहाँ पर आपका कीवर्ड कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में यहाँ पर आप थोड़ा सा आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेव का ऑप्शन दिखेगा और इस सेव के ऑप्शन पर कर दीजिएगा आप क्लिक और उसके बाद में आपका जो कीवर्ड है वो यहाँ पर लग जाएगा और इस प्रकार से आप अपने कीवर्ड को लगा पाएंगे।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।